हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ हरीश। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Medical Representative के जॉब interview के बारे में, specially for fresher candidate. So दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि फर्स्ट interview में आपका एक अच्छी कंपनी में 100% सिलेक्शन हो जाए तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, जिससे कि आपको इस वीडियो के थ्रू आपको पता चल जाएगा कि आपको interview का प्रिपरेशन किस तरह से करना है और किस तरह से आपको एक अच्छी तरह से interview देना है और जिससे कि आपका 100% कंफर्म सिलेक्शन हो जाए। सो अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल को दबा देना, मैं इसी वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। सो जैसे भी अगर interview की बात कर ली तो interview के साथ सबसे फर्स्ट जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है जो कि आपको करना होता है वो होता है आपका रिज्यूम बनाना होता है। बहुत सारे लोगों के पास रिज्यूम नहीं होता क्योंकि एज ए फ्रेशर वो फर्स्ट टाइम अभी वो मतलब अप्लाई करने जा रहे हैं। तो एक अच्छा रिज्यूम बनाओ सबसे पहले। एक मेरे मतलब बहुत सारे नॉर्मल रिज्यूम्स होते हैं, अच्छी तरह से वीडियोस देखो, मेरा खुद का भी एक वीडियो है उस पर वो जाकर देखो, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि अच्छा प्रॉपर रिज्यूम किस तरह से बनाते हैं। मतलब कुछ भी बनाकर मत ले जाओ जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम आ जाए। तो ये सभी चीज़ें मैं एक एक पॉइंट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दे रहा हूँ कि आपको सिलेक्ट फर्स्ट टाइम interview में होना है और कोई भी अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको लूज नहीं करनी। सो एक अच्छा रिज्यूम बनाओ, उसके 2 कॉपीज निकालो और जो उस कॉपी जिस दिन के लिए मतलब आप interview देने वाले हो उस डेट डालो लास्ट में और साइन करके ले जाओ। एक छोटी सी प्लास्टिक की फाइल ले लो अच्छी और उसमें आपका रिज्यूम डाल कर ले जाओ। हाथ में रिज्यूम मत ले जाइए बाकी लोगों की तरह, या उसको गोल करके या मतलब या उसको मतलब फोल्ड करके उस तरह की चीज़ें मत करो। प्रॉपर जाइए, अच्छे एक फाइल लीजिए, फाइल में डालकर रिज्यूम ले जाइए। उसके साथ एडिशनली क्या कीजिए कि आपके जो भी सभी रिजल्ट्स होते हैं 10th 12th के, ग्रेजुएशन के, वो सभी रिजल्ट्स के कॉपीज़ या ओरिजिनल भी आप ले जा सकते हैं। जो भी आपके पास अगर कॉपीज़ है तो कॉपीज़ आप उसमें डालकर ले जाइए। एक अच्छा प्रोफेशनल बिहेवियर वहाँ पर आपका दिखता है और आपका अच्छा से वहाँ पर एक इंप्रेशन दिखता है कि बहुत अच्छी तरह से आया है। बहुत सारे लड़के एज ए फ्रेशर बहुत गलतियाँ करते हैं, आप मिनिमम गलतियाँ करोगे तो आपके सिलेक्ट होने के चांसेस मैक्सिमम हो गया और आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। सेकंड पॉइंट आता है कि आपका अटायर के बारे में आपका मतलब किस तरह से आपको आपके जो भी शर्ट्स है, पैंट्स है उसके बारे में, तो एक प्रोफेशनल जो भी फिक्स आपका जो भी मैंडेटरी जो लुक होना है वो एक फॉर्मल होना चाहिए। मतलब एक formal shirt, formal pant, formal black shoes recommend करूंगा। सो आपको एक अच्छा बेल्ट और टाई, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो सभी चीज़ें एक अच्छी तरह से अगर नहीं होगी तो खरीद लो। और फॉर्मल शर्ट पैंट क्या होता है उसके बारे में भी जान लो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को उसके बारे में एक्चुअल नॉलेज नहीं होता और बहुत छोटी छोटी गलतियाँ करते हैं। हाँ, गलतियाँ होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर वो गलतियाँ मिनिमम अवॉइड करने के लिए तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। सो अच्छा सा फॉर्मल शर्ट पैंट होता है उसको मतलब पहन कर जाइए। बहुत सारे लोग फर्स्ट टाइम फॉर्मल पहन रहे होंगे, ऑकवर्ड लगेगा, पर वैसा कुछ लगने की ज़रूरत नहीं है। अभी क्या है कि अभी एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में आप काम करने वाले हैं, वैसी तरह का ड्रेसिंग सेंस आपके पास होना चाहिए। मतलब प्रॉपर एक इस तरीके हुआ या नया शर्ट आप लीजिए, फॉर्मल पैंट शर्ट, उसको इन शर्ट आपका अच्छी तरह से होना चाहिए, बेल्ट अच्छी तरह से पहना हुआ, टाई अच्छी तरह से लगाया होगा, वो भी फॉर्मल, सभी चीज़ें फॉर्मल रखनी है, अच्छा फॉर्मल शूज़। अगर आप बहुत अच्छी तरह से आपका अगर एक लुक बना देते हैं एक फॉर्मल जो कि मैंडेटरी होता है, और उसको जिससे उससे क्या होता है कि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। और ये सभी चीज़ें interview के एक दिन पहले अरेंज करके रखो। interview के दिन आपको मतलब गड़बड़ी में वो सब कुछ अरेंज करने की कोशिश करेंगे तो कॉन्फिडेंस डाउन होगा, प्रॉब्लम बढ़ेगी। एक दिन पहले, दो दिन पहले सभी सब अरेंज करके रखिए, नए ले लो, दोस्तों से ले लो, कुछ भी करो। सो उसके बाद आता है हेयर कट। एक प्रोफेशनल अच्छा हेयर कट होना चाहिए। कॉलेज बॉय जैसा बहुत अच्छा अलग कुछ करके मत जाइए, क्योंकि एक फॉर प्रोफेशनल फील्ड है, एक Medical Representative की, वहाँ पर आप किस तरह से रहते हैं, बात करते हैं, सब कुछ प्रोफेशनल और अच्छा होना चाहिए। सो सेविंग आपकी क्लीन सेव होनी चाहिए। वहाँ पर अभी मैक्सिमम लोगों को बियर्ड रखना पसंद है, तो अभी थोड़ा ट्रेंड चल रहा है, तो आपको अगर रखनी है तो प्रॉपर ट्रिम की हुई चाहिए। अगले मतलब उसके एक दिन पहले अच्छी तरह से ट्रिम कर कर जाओ, हेयर कट कर कर जाओ। सो ये सभी चीज़ आए आप किस तरह से आपको जाना है, मतलब एक रिज्यूम के साथ, डॉक्यूमेंट के साथ और एक अच्छा फॉर्मल लुक के साथ जाना है। ये सब इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दीजिए, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है और आपको फर्स्ट इंप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप किस तरह से उनके पास फर्स्ट टाइम जा रहे हो। एज ए फ्रेशर आप मैक्सिमम अच्छी तरह से जाओगे तो आपका जो भी इंप्रेशन है बहुत बढ़िया पड़ेगा। सो जिससे कि आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते जाएंगे। उसके बाद क्या बात आती है, उसके बाद आता है कि सबसे पहला जो भी 99.99% मैनेजर्स जो भी क्वेश्चंस पूछते हैं कैंडिडेट को होता है tell me about yourself और introduce yourself. So tell me about yourself पर किस तरह से आंसर देना है, इसके लिए मैंने फुल्ली एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, उसके लिंक ऊपर आई बटन में, डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर देखिए और उस वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि मेरा पर्सनली ऐसा मानना है कि इंट्रोडक्शन का जो भी क्वेश्चन होता है उसका आंसर आप किस तरह से देते हैं उस पर आपका 50% सिलेक्शन वहाँ पर कंसिडर किया जाता है बहुत सारी जगह पर है, मेरा खुद का मानना है। सो इसलिए मेरा का इंट्रोडक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंस है, वो क्यों इंपॉर्टेंट है वो उस वीडियो में आप जान जाएंगे। तो इस वीडियो को ख़त्म करने के बाद वो वीडियो जरूर देखते हैं इंट्रोडक्शन किस तरह से करना है। उसके बाद अभी इंपॉर्टेंट बात आती है कि अभी जब इंट्रोडक्शन का पार्ट होता है तो उसके बाद कौन से क्वेश्चंस होंगे। सो उसके बाद क्वेश्चंस जो भी डिवाइड होते हैं कि फार्मा बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के लिए, नॉन फार्मा बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के लिए। सो अभी फार्मा बैकग्राउंड के लिए अगर पूछा जाए तो एक बेसिक सभी लोग क्या पूछते हैं कि फार्माकोलॉजी क्या है, फार्माकोडायनेमिक क्या है, फार्माकोकाइनेटिक क्या है, एंटीबायोटिक की डेफिनेशन बोल सकते हैं, एंटी कैंसर की भी डेफिनेशन, जो भी छोटी मोटी जो भी डेफिनेशंस होती है, और फार्माकोकाइनेटिक डायनेमिक, फार्माकोलॉजी, पेन क्या होता है, टैबलेट क्या होती है, या ड्रग क्या होता है, मेडिसिन क्या होता है, इस तरह की जो भी डेफिनेशन है आपको पूछी जा सकती है और पूछते हैं। जो भी pharmacy करके आए तो उनका मतलब अब फार्मा बैकग्राउंड से तो उनका मतलब इंटरव्यूअर को लगता है कि इसको वो नॉलेज चेक करते हैं। अगर आप उसी फील्ड से आए हो, वही सीख कर आए हो, तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए। सो मैक्सिमम जगह पर क्या होता है कि एक्चुअली जो भी interview लेने वाले होते हैं वो फार्मा बैकग्राउंड से नहीं होती, तो मैक्सिमम उस सुपीरियर सिर्फ यही डेफिनेशन पूछते हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछते। तो अभी जो भी मैनेजर से मैक्सिमम इतना पहले के टाइम में इतना क्रेज नहीं था, पर अभी कुछ कुछ लोग अभी फार्मा बैकग्राउंड से भी मैनेजर्स बन रहे हैं, तो अभी इसके बारे में और डिटेल्स क्वेश्चन भी आ सकते हैं। सो ये जो भी सुपीरियर क्वेश्चन से मैंने आपको बता दिया कि जो जनरली पूछे जाते हैं। तो स्पेशली फार्मा के लिए अगर मैनेजर कोई क्वेश्चंस लेगा बहुत ज़्यादा डिटेल में, तो उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो के थ्रू आपको बताऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस के आपको प्रिपरेशन करना है। तो बेसिक ये तो करना है फार्माकोलॉजी, डायनेमिक्स, काइनेटिक या एंटीबायोटिक, उसका क्लासिफिकेशन या mode of action drugs के, कोई जनरल जो भी ड्रग्स होती है जैसे पैरासीटामोल का पूछ सकते हैं या कुछ कैटेगरीज पूछ सकते हैं। सो इस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं। नॉन फार्मा के लिए और फार्मा के लिए दोनों के लिए कॉमन जो भी क्वेश्चन होता है सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको आपको 100% उसका प्रिपरेशन करना है और उसको किस तरह से आपको बताना है उसके लिए सेपरेट वीडियो भी है। वो है कि बॉडी सिस्टम, आप हमारे कितने बॉडी सिस्टम है और उसको आपको कौन कौन से वो बताने होते हैं। तो एक नॉन फार्मा के लिए भी पूछते हैं और फार्मा को भी पूछते हैं, मतलब दोनों फार्मा बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के लिए भी और नॉन फार्मा बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के लिए भी। तो दोनों स्टूडेंट्स के लिए क्वेश्चन कॉमन है कि टेल मी सॉरी कि बॉडी सिस्टम के बारे में। तो जो भी सभी बॉडी सिस्टम में बहुत परफेक्टली आपको लर्न कर जाने हैं, तो आप एक मतलब बिना अड़खड़ाए हुए उनको बोल सकते हैं इतने सारे बॉडी सिस्टम में। एडिशनली कोई भी दो बॉडी सिस्टम आपको एक्सप्लेन डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए बोल सकते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम या पर्टिकुलर जिस डिवीजन में आप interview दे रहे हैं उस डिवीजन के रिलेटेड सिस्टम, मतलब CNS वाले रिलेटेड डिवीजन होगी उस कंपनी की, तो वो CNS के बारे में आप पूछ सकते हैं। डायबिटिक डिवीजन में अगर आप interview दे रहे हैं तो मे बी सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में पूछ सकते हैं। सो किस डिवीजन में जा रहे हैं उस डिवीजन के बारे में उस मैनेजर को मतलब जनरली ज़्यादा नॉलेज होता है, तो उस साइड के वो ज़्यादा क्वेश्चन पूछेगा। तो आपको पहले पता करना है कि आप किस डिवीजन में interview दे रहे हो, तो उसके हिसाब से क्वेश्चन का आपको तैयारी करनी है। तो मेरा एक मानना है अगर आपके पास अभी टाइम है थोड़ा, तो 10 बार जो भी है आपको वैसे भी लर्न करने बॉडी सिस्टम पर, और 2-3 तो कोई ना कोई तो पूछने ही वाले हैं मैक्सिमम जगह पर। तो मैक्सिमम जो भी बॉडी सिस्टम से आप क्लियरली करके जाओ, इतना कुछ ज़्यादा वहाँ पर आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, पर करके जाओ अच्छी तरह से, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा और ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आपको फेस करना ही पड़ने वाला है, तो प्रिपेयर करके जाओ। ऑलरेडी आपको क्वेश्चन पेपर मालूम है तो उसका आंसर तो आपको अच्छी तरह से प्रिपेयर करके जाना ही चाहिए, क्योंकि उनको भी पता होता है कि ये नहीं इसने बोर्ड सिस्टम करके आया होगा, और उसने उनका एक कहना होता है अगर तेरे को अभी interview के लिए आ रहा है तो बॉडी सिस्टम तेरे को मालूम होनी चाहिए, तो तेरे को एक्सप्लेन करना आना चाहिए। सो ये चीज़ें कर लो। बॉडी सिस्टम वाला क्वेश्चन जो भी दोनों के लिए कॉमन होता है। उसके बाद जो भी अभी कॉमन क्वेश्चन क्या होता है, उसके बाद पूछते हैं कि वो देखते हैं कि काम आगे मेडिकल रोल ऑफ EMR, मतलब EMR medical representative का काम क्या होता है। मोस्ट ऑफ टाइम आपको इंग्लिश में interview देने की कोशिश रहती है कि इंग्लिश में ही बताओ। मे भी बहुत बार आपके जो भी जनरल वहाँ पर रीजनल लैंग्वेज है उसी में भी हो जाता है, हिंदी में, मराठी में, जो भी कुछ भी लैंग्वेज है उसी लैंग्वेज में हो जाता है। पर मैक्सिमम टाइम अगर उनकी कोशिश रहती है कुछ बड़े बड़े कंपनियों में मैनेजर्स के इंग्लिश में आंसर करे, कोशिश कीजिए और उसकी तरह से प्रिपरेशन रखिए। अगर नहीं हो पाता तो बाद में उनसे परमिशन लेकर आपके रीजनल लैंग्वेज में आंसर करने की परमिशन लेकर बोल सकते हैं। सो आपने जो भी अभी क्या बात है कि हमने आपको रोल ऑफ MR मतलब क्या काम होता है, किस तरह से काम होता है, तो उसके लिए भी स्पेशली MR का जॉब प्रोफाइल के बारे में वीडियो बनाए, वो जाकर देखिए, अपने दोस्तों से बात कीजिए, जिससे कि आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली Medical Representative का क्या काम होता है। सो वो क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि अगर एज अ फ्रेशर है तो आपको मालूम है कि आप किस फील्ड में आ रहे हैं, इसके बारे में वो जानने की कोशिश करेंगे। सो क्या काम होता है इसके बारे में जानकर रखिए, उसका आंसर प्रिपेयर कर कर रखिए इंग्लिश में, बेटर रहेगा। उसके बाद बात करते हैं कि कंपनी के बारे में। वो कंपनी के बारे में आपको क्या क्या मालूम है इसके बारे में भी पूछा जा सकता है कि जिससे कि किस डिवीजन में आप interview दे रहे हो, कौन कौन से ब्रांड है इस कंपनी के, बड़े बड़े कंपनी कब चालू हो गई, कंपनी के ओनर कौन, इसके बारे में ओवरऑल आपको नॉलेज मतलब इन्फॉर्मेशन रखिए। एडिशनली पूछ भी सकते हैं, नहीं भी पूछ सकते, ये डिपेंड्स है। मतलब ये यहाँ पर कोई भी, यहाँ पर कुछ जो भी फिक्स क्वेश्चंस होते हैं जो भी 100% पूछे जाते हैं, वो ऐसा एक प्रॉपर फॉर्मेट नहीं होता, इंटरव्यूअर पर डिपेंड है वो क्या पूछना चाहते हैं। पर क्वेश्चन कोई भी पूछ सकता है, पर उसको जानना एक ही चीज़ है, क्या क्या चीज़ जानना है, तो वो चीज़ वो होती है कि आप किस तरह से बात करते हैं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आपकी पर्सनैलिटी किस तरह की है, आपकी इंग्लिश किस तरह से है, आपकी साइंस मतलब जो साइंस का आपका नॉलेज कितना है, आप कितना मतलब आप ओवरऑल देखते हैं कि सबसे पहले देखो मेरा एक आपको एक लास्ट में सजेशन है, आप फुल्ली प्रिपेयर होकर जाइए, मतलब क्वेश्चन आंसर के लिए और टेल मी अबाउट introduction देने के लिए। पर एडिशनल अगर फिर भी अगर कुछ अलग क्वेश्चन आ गया आप नहीं दे पाए तो वहाँ पर डर मत जाइए, मतलब अपना कॉन्फिडेंस लूज मत कीजिए। अगर नहीं आ गया हंसते मतलब एक अच्छी तरह से बोल दीजिए कि सर नहीं आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता, पर लास्ट तक अपना होप नहीं छोड़ना है। Medical Representative उनको ऐसा क्या उस डेफिनेशन आ रही है इसका मतलब थोड़ी आप काम कर पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। वहाँ पर आप उस क्वेश्चन के थ्रू इनडायरेक्टली आपकी पर्सनैलिटी देखते हैं, आपका नॉलेज देखते हैं, आपकी इंग्लिश देखते हैं और मैक्सिमम टाइम आपका कॉन्फिडेंस देखते हैं। मतलब देखो कॉन्फिडेंस के साथ उनको अच्छी तरह से उनके हाथ में हाथ डालकर बात करनी है, जो भी कुछ आपको आता है तो अच्छी तरह से कम शब्दों में मैक्सिमम चीज मतलब नॉलेज उनको और मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन उनको बतानी है।
और जिससे कि आप किस तरह से बात करते हैं, आपका कॉन्फिडेंस किस तरह से, आप किस तरह से गए, आपका मतलब बिहेवियर किस तरह का है, ये सभी चीज़ें होती है। तो लास्ट तक कॉन्फिडेंस के साथ अच्छी तरह से बात कीजिए, पहले प्रैक्टिस करके जाइए हो सके तो, और रिलैक्स जाइए। देखो एक कंपनी ऐसा यहाँ पर Medical Representative के बहुत सारे वैकेंसीज होते हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अगर ये गवर्नमेंट जॉब थोड़ी कि अगर ये यहाँ पर फेल हो गए तो फिर 1-2 साल बाद आपको क्वेश्चन मतलब चांस मिल रहा है, ऐसा कुछ नहीं, कोई और बड़ी बढ़िया कंपनी मिल जाएगी, थोड़ी एक ही कंपनी यहाँ पर बढ़िया है। सो इसलिए टेंशन में मत जाइए, रिलैक्स में जाइए, वहाँ पर कौन आपको देखने वाला है। सो अच्छी तरह से कॉन्फिडेंस के साथ बात करिए, जैसे कि आपका कोई दोस्त है वहाँ हमने पर उस तरह से नहीं, प्रोफेशनल बिहेवियर के साथ, एक प्रॉपर रिस्पेक्ट के साथ उनसे बात कीजिए, कोशिश कीजिए, मगर भले ना हो तो फिर भी एक अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ बात कर कर आ जाइए। भले उनका आप सिलेक्शन ना कीजिए और आपको लगे आप सिलेक्ट नहीं करने वाले, ऐसा कुछ नहीं होता। आप खुद से मत डिसाइड करिए, उनका डिसीजन उनको लेने दीजिए। आपका काम है कि आपको लड़ाई लड़नी है, जो भी मतलब उसका रिजल्ट आएगा सो आएगा, पर आपका काम आप मत छोड़िए। आपका काम क्या है कि फुल कॉन्फिडेंस के साथ अच्छी तरह से उसको interview देना है, फुल प्रिपरेशन के साथ जाना है और उनके साथ अच्छी तरह से बात, कॉन्फिडेंस से जब बार बार आएगा, क्योंकि उसी जब बहुत इंपॉर्टेंट है, उस चीज़ पर ही आपका सिलेक्शन मैक्सिमम टाइम हो जाता है। भले आपके बहुत सारे क्वेश्चंस रॉन्ग हो जाए, पर आप कॉन्फिडेंस अच्छा है, आप बात अच्छे करते हो और आपकी बॉडी लैंग्वेज अच्छी तरह से है, तो वो आपको सिलेक्ट 100% कर देंगे। सो जब भी जाओगे तो मैं बोलता हूँ कि अच्छी तरह से जाओ कि आपका सिलेक्शन हो गया है, इसी कॉन्फिडेंस में जाइए, अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर कर जाइए। और फिर एक बार मैं रिकैप करता हूँ, आपका रिज्यूम आपको अच्छी तरह से बनाना है, उसके बाद आपका जो भी पूरा ड्रेसिंग सेंस है उसको प्रोफेशनल करके जाना है, ग्रूमिंग करनी है, हेयर कट और शेविंग अच्छी तरह से रखनी है, और उसके बाद आपका जो भी फार्मा बैकग्राउंड से तो ये डेफिनेशन वगैरह सब कुछ, नॉन फार्मा से भी होगी तो जो भी बॉडी सिस्टम से उनके बारे में पूरा लर्न करके जाना है। बाद में फील्ड वर्क क्या है, मतलब Medical Representative का रोल क्या है, क्या क्या काम होते हैं, वो सभी उसका प्रिपरेशन करके जाना है। ये सभी जो भी क्वेश्चन है उनका हम सेपरेट वीडियो के थ्रू आपका मैं प्रिपरेशन लेने वाला हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर जरूर रखिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के थ्रू सभी इन्फॉर्मेशन मिलते रहेगी। सो अभी जैसे कि क्वेश्चन आंसर हो गया, फील्ड का नॉलेज हो गया और लास्ट में कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई, ये सभी का प्रिपरेशन कर कर आप जाकर जब कॉन्फिडेंस के साथ अच्छा interview देगा तो आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा, ये मेरा वादा है आपसे। सो यहाँ तक वीडियो देखा तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको वीडियो पसंद आया है या नहीं आया है। और यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखा है तो इसका मतलब मेरे लिए मोटिवेशन हो जाएगा, किसी के लिए तो ये वीडियो हेल्पफुल रहा और आगे वीडियो बनाने के लिए भी मुझे मोटिवेशन मिलेगा। सो ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है। So thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।